देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे Labetalod 100 Tablets के बारे में। यह जो टेबलेट है इसके अंदर अपन कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इसके अंदर दिया गया है labetalol 100 मिलीग्राम। तो आज अपन इस वीडियो में बात करेंगे कि आखिर किस तरह की समस्याओं से राहत पाने के लिए यह जो टेबलेट है डॉक्टरों द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है और इस टेबलेट का उपयोग करने के बाद में पेशेंट को क्या क्या इसके फ़ायदे और क्या क्या इसके नुकसान देखने को मिल सकते हैं। आप सभी को संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो यह जो टेबलेट है Labetalod 100, इसमें जो कंपोजिशन दिया गया है labetalol 100 मिलीग्राम आखिरकार क्या काम करता है। तो देखिए, यह जो मेडिसिन है एक अल्फा बीटा ब्लॉकर है। यह अपने शरीर के अंदर जब ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है तो उसको कंट्रोल करने के लिए डॉक्टर्स इस टेबलेट को प्रिस्क्राइब करते हैं। कई बार ऐसा होता है कि ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो पेशेंट को चेस्ट पेन यानी कि एंजाइना की समस्या भी देखने को मिलती है, मतलब कि सीने में दर्द जैसी, उसकी हार्ट बीट है वह बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। साथ में उसकी जो ब्लड वेसल्स है इनको आराम देने का काम करती है। यह जो टेबलेट है पेशेंट को जो हाई ब्लड प्रेशर हो गया है उसको कंट्रोल करने का काम करती है। इसके अलावा पेशेंट के कई बार एंजाइना जैसे कि चेस्ट पेन जैसी कुछ समस्याएं, सीने में दर्द वगैरह कुछ इस प्रकार की समस्याओं से भी राहत देने का काम करती है और यह अपनी जो ब्लड वेसल्स रहती है उनको आराम देने का काम करती है। यह जो टेबलेट है एक अल्फा बीटा ब्लॉकर नामक श्रेणियों से बिलोंग करती है। यह अपने ब्लड प्रवाह में सुधार करती है और जो ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई हो गया है उसको कंट्रोल करने में मदद करती है। कई बार ऐसा होता है कि महिलाओं के प्रेगनेंसी के दौरान भी बहुत ही ज़्यादा ब्लड प्रेशर की समस्याएं देखने को मिलती है, मतलब कि उनका जो ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए भी डॉक्टर्स इस टेबलेट को प्रिस्क्राइब करते हैं। महिलाओं को प्रेगनेंसी के समय उनका ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए भी डॉक्टर्स इस टेबलेट को प्रिस्क्राइब करते हैं। इसके अलावा कई बार ऐसे पेशेंट रहते हैं, मेल पेशेंट या फीमेल पेशेंट, जिनके चेस्ट पेन, एंजाइना जैसी कुछ समस्याएं भी देखने को मिलती है। साथ में उनका जो हार्ट रेट है यह भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और उनका जो बीपी है पूरी तरीके से कंट्रोल नहीं हो पाता है, तो ऐसे पेशेंटों को डॉक्टर्स इस टेबलेट को प्रिस्क्राइब करते हैं। इस टेबलेट का जो मुख्य उपयोग है यह पेशेंट के ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना है। साथ में उस पेशेंट के जो चेस्ट पेन, एंजाइना की समस्याएं, मतलब कि सीने में दर्द वगैरह रहता है, तो उस सारी समस्याओं से राहत देने का यह जो टेबलेट है काम करती है। नॉर्मली यह जो टेबलेट है पेशेंट को हर मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल हो जाती है। यदि देखिए यह जो टेबलेट है आपको Labetalod 100 नाम से नहीं मिले तो आप इसके अंदर जो कंपोजिशन दिया गया है labetalol 100 मिलीग्राम, इस नाम से नॉर्मली मेडिकल स्टोर से परचेस कर सकते हैं। मेडिकल स्टोर वाला अन्य ब्रांड के आपको यह जो टेबलेट है दे देगा। देखिए यह जो टेबलेट है आपको 100 मिलीग्राम के अंदर भी मिल जाएगी और 200 मिलीग्राम के अंदर भी अवेलेबल हो जाती है। पेशेंट की कंडीशन को देखते हुए इस टेबलेट की डोज डिसाइड की जाती है कि पेशेंट का जो ब्लड प्रेशर है कितना बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है।
कई बार पेशेंट का नॉर्मली यानी कि कम ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है तो दिन में केवल एक बार ही इस टेबलेट को लेने की सलाह दी जाती है। लेकिन ऐसे पेशेंट जिनका बहुत ही ज़्यादा ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है तो उन ऐसे पेशेंटों को सुबह और शाम भी यह जो टेबलेट है लेने की सलाह दी जाती है। वह डिपेंड करता है पेशेंट की कंडीशन को देखते हुए कि पेशेंट का ब्लड प्रेशर कितना है, कितना उसको एंजाइना की समस्या है, मतलब कि चेस्ट पेन की, उसके हिसाब से डॉक्टर्स इस टेबलेट की डोज को डिसाइड करते हैं। मैं जिस टेबलेट का रिव्यू कर रहा हूँ Labetalol 100, इस टेबलेट की प्राइस है दो सौ पचास रुपये, जिसके अंदर टेन टेबलेट की स्ट्रिप आपको नॉर्मली मिल जाती है। यदि आप अन्य ब्रांड की और कोई दूसरी टेबलेट का इस्तेमाल करोगे जिसके अंदर Labetalol 100 मिलीग्राम दिया गया हो तो उसकी प्राइस में आपको कमियां ज़्यादा देखने को मिल सकता है। बात करें अपनी इस टेबलेट के कुछ कॉमन साइड इफेक्ट्स के बारे में तो पेशेंट को नोजिया, वॉमिटिंग जैसी कुछ समस्याएं देखने को मिल सकती है, हेडेक हो सकता है, या फिर चक्कर आने जैसी कुछ समस्याएं देखने को मिल सकती है, या फिर किसी तरह कोई एलर्जिक रिएक्शन जैसे कि स्किन के ऊपर रैशेज हो जाना, खुजली वगैरह हो जाना, इस प्रकार की कुछ समस्याएं देखने को मिले तो आप इस टेबलेट का उपयोग करना बंद कर दें और अपने doctor की सलाह के अनुसार इस टेबलेट का उपयोग करें। यह जो साइड इफेक्ट्स है वैसे होते नहीं हैं, लेकिन कई कई पेशेंटों को साइड इफेक्ट का भी सामना करना पड़ सकता है। तो मैंने आप सभी को इस वीडियो में बता दिया है Labetalol 100 Tablets के बारे में कि आखिर किस तरह की समस्याओं से राहत पाने के लिए यह जो टेबलेट है डॉक्टरों द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है और इस टेबलेट का उपयोग करने के बाद में पेशेंट को क्या क्या इसके फ़ायदे और क्या क्या इसके नुकसान देखने को मिल सकते हैं। संपूर्ण जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है। तो यदि आपको इस वीडियो से थोड़ी भी नॉलेज मिली तो यार वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कर देना और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना ताकि जब भी हम अगला वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।